अरे ओ सांभा, कितने आदमी थे? एक हुजूर, और तुम कितने थे? दस हुजूर, फिर भी ठीक से गाली नहीं दे पाए, तो अब जनता की गाली खाओ। राजस्थान की सियासत में कल देर रात जो नई शुरुआत हुई है, उसका आगाज आज सुबह कुछ ऐसे ही देखने को मिला। जनता में हर जगह उपहास के पात्र बने हुए हैं जो मुख्यमंत्री ashok gehlot के सलाहकार बनाए गए हैं। चौक चौराहों से लेकर घर के अंदर तक यही बातें चल रही है कि क्या अब मुख्यमंत्री ashok gehlot इनसे सलाह लेंगे, लेकिन करे क्या। यह बात मुख्यमंत्री ashok gehlot को भी पता है कि इस पद पर इनकी नियुक्ति घाव पर नमक छिड़कने जैसा है। तभी तो राज्य में सत्ता के बड़े केंद्र से कल देर रात अखबार वालों को फोन किया गया कि इन सलाहकारों की तस्वीर समेत खबर ऐसे ही छापना जैसे मंत्रियों की छापी थी, ताकि सुबह के अखबार में अपनी तस्वीर देखकर, अपनी खबर देखकर कुछ कलेजे को ठंडक मिले, जनता में मुंह दिखाने लायक रह सकें। सबसे ज्यादा सियाने राजकुमार शर्मा निकले। उनके मंत्री न बनने पर बहुत लोगों को अफसोस है, मगर कुछ वजह रही होंगी। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री ashok gehlot इतने अनुभवी हैं कि मैं उन्हें क्या सलाह दूंगा, मगर अखबार में तस्वीर आने के बाद रुतबे के साथ नवलगढ़ रवाना हुए हैं, एक बहाना तो मिला है। लेकिन कई लोग थे जो उम्मीद लगाए हुए थे और इन्हीं उम्मीदों की वजह से वह गालीबाज भी बने हुए थे। क्या-क्या कहा sachin pilot को, कैसे कैसे हमला बोला, कैसे कैसे मीटिंग की गई। संयम लोढ़ा का संयम अभी टूटा नहीं है, सभी को उनके संयम टूटने का इंतजार है। बाबूलाल नागर अफसोस कर रहे हैं। अफसोस की वजह है कि एक बार जो मंत्री रह लेता है, अगर दूसरी बार नहीं बनता है तो उसे ज्यादा खलता है। लेकिन रामकेश मीणा तो और भी आगे निकल गए। रामकेश मीणा sachin pilot पर जमकर हमला बोले। लोग कह रहे हैं सलाहकार नियुक्त हुए हैं। सलाहकार का मतलब केवल सलाह देना नहीं होता है, मशवरा करना भी होता है, उसमें सलाह लेना भी होता है। तो क्या यह सलाह लिया गया है सुबह सुबह पायलट के खिलाफ बोलने के लिए? किसने दिया है सलाह? यह भी चर्चा का विषय बना हुआ है। देखिए कितना बड़ा दिल दिखाया कल sachin pilot ने। सब्र का समंदर यूं ही नहीं कहते sachin pilot को समुद्र जैसी सोच, कल यूं ही नहीं दिखाया sachin pilot ने। बड़ा दिल अगर पायलट ने दिखाया है तो गहलोत को भी दिखाना चाहिए। सत्ता में बैठे हैं कार्यकर्ता और नेता कुछ बोल नहीं रहे हैं, मगर जब हर तरफ अच्छा हो रहा हो और इतनी अच्छी शुरुआत कांग्रेस के लिए हो तो रामकेश मीणा का इस तरह से जहर भरे शब्दों में sachin pilot पर हमला बोलना दिखाता है कि मुख्यमंत्री ashok gehlot शिकस्त खाने के बाद छटपटा रहे हैं। और यह सब प्रियंका गांधी के दखल के बावजूद sachin pilot के खिलाफ जो मोर्चा खोला गया है, यह केवल रामकेश मीणा का नहीं है, यह एक सलाहकार का बयान है। इसीलिए सियासत में सवाल उठ रहा है, क्या जंग की नई शुरुआत होने जा रही है? क्या क्या बोला उन्होंने? कहा, sachin pilot से मैं आग्रह करता हूं कि पांचना बांध का पानी दिलवा दें। अरे जलदाय मंत्री ashok gehlot हैं, कभी उनसे भी आग्रह कर लीजिए। मुख्यमंत्री एक फोन करेंगे, पानी का रास्ता खुल जाएगा। जिसके पास पानी है उसे पानी मांगते नहीं है, और sachin pilot को कह रहे हैं तुम भागीरथ बनो। तो समझा जा सकता है कि यह शिकस्त की वजह से खींच निकालने वाली बात थी जो रामकेश मीणा के बयानों में झलक रही थी। डॉक्टर जितेंद्र सिंह दो बार मंत्री रहे हैं, वरिष्ठ गुर्जर नेता हैं, मगर शकुंतला रावत को तरजीह दी गई तो उन्हें संतावना के रूप में सलाहकार का पद मिला है। दूसरा नाम है, या फिर कह लीजिए अंतिम नाम है, दानिश अबरार का। दानिश अबरार को सलाहकार बनाया गया है। ये किसके सलाहकार थे किसी से छुपा हुआ नहीं है। प्रशांत बैरवा ने इनके लिए या पता नहीं किसके लिए कहा था कि कुछ रायचंद है, यही रायचंद sachin pilot को राय दिया करते थे। बाद में यह रायचंद जयचंद बन गए थे और अब किसी और के रायचंद बन गए हैं। तो खेमा बदलने का इनाम भी मिला है, मगर यह इनाम नहीं है, यह यातना भरा पद है। ऐसा नहीं है कि राजस्थान में पहली बार सलाहकार बनाए गए हों। मुख्यमंत्री जब वसुंधरा राजे पहली बार बनी थी तो अपने कार्यकाल के अंतिम समय में उन्होंने विश्वेंद्र सिंह और देवी सिंह भाटी को सलाहकार पद पर नियुक्त किया था और उनकी हालत यह हो गई कि विश्वेंद्र सिंह बीजेपी ही छोड़ गए और देवी सिंह भाटी बागी बन गए। इसलिए कह रहे हैं कि सलाहकारों की राह तो पहले हम देख चुके हैं, सियासत में जनता अभी तक पिस ही रही है, भले ही कांग्रेस के लिए राह निकल गई है।
अब उधर देखिए, सतीश पूनिया कह रहे हैं पिक्चर अभी बाकी है। पूनिया जी, बीजेपी में कल से नई पिक्चर लग रही है। वसुंधरा राजे धार्मिक यात्रा पर निकल रही हैं। उनके निवास से विधायकों को फोन किया जा रहा है कि आप कहां की जिम्मेदारी उठाओगे, कैसे कैसे आपको कहां कहां रहना है। विधायक बीजेपी के पसोपेश में है कि बीजेपी मना कर नहीं रही है कि वहां नहीं जाना है और वो वरिष्ठ नेता हैं, कैसे मना करें, अगर वहां गए तो टिकट न कट जाए, न गए तो क्या पता वसुंधरा राजे वापस न सत्ता में आ जाएं, यानी सत्ता पर बीजेपी की सत्ता में आ जाएं। तो इसी उहापोह में बीजेपी के विधायक लगे हुए हैं। पूनिया ने कहा, ये थी खबरें आज तक, देखते रहिए कल तक। तो हम सभी लोग बीजेपी की पिक्चर देखने के लिए कल तक का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि वसुंधरा राजे लौट आई हैं और इस बार उनके समर्थक अंदर खाने कह रहे हैं कि हम सतीश पूनिया से दबने वाले नहीं हैं, अब सड़कों पर दो दो हाथ होगा। यानी कांग्रेस की पिक्चर में इंटरवल हुआ है, तो अब राजस्थान की जनता बीजेपी की पिक्चर देखेगी। Rajasthan Tak के लिए जयपुर से शरद कुमार।